Good morning students. Today we are going to start our seventh chapter in EVS, Clothes We Wear. आज हम EVS में सेवन चैप्टर शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है क्लोथ्स we where. Clothes का मतलब होता है जो कपड़े हम पहनते हैं। यहाँ पर मिक्की और मिनी कुछ बातें कर रहे हैं। मिनी मिक्की से कह रही है what are you doing Mickey? तो मिक्की कह रहा है I am taking out the clothes that I don't need any more. Mini Mickey ने कहा कि मैं वो क्लोथ्स यानी कि वो कपड़े जो हैं वो बाहर निकाल रहा हूँ कि जिनकी मुझे अब ज़रूरत नहीं है। तो मिनी पूछती है what will you do with all these clothes? तुम इन सभी कपड़ों का क्या करोगे? तो मिक्की कहता है I will donate them to the poor and needy, यानी कि मैं इन कपड़ों को जो नीडी और पुअर है यानी कि जो ज़रूरतमंद है उसे मैं ये डोनेट कर दूंगा। Pave the way, match the pictures which with their correct names. दी गई पिक्चर्स को हमें उनके करेक्ट नेम के साथ मैच करना है। सबसे पहले हमें किसकी पिक्चर दी हुई है? एक स्कर्ट की, तो हम स्कर्ट को स्कर्ट के नेम से मैच करेंगे। नेक्स्ट क्या पिक्चर है? नेक्स्ट जो है वो है एक टी शर्ट, तो हम उसे टी शर्ट के साथ मैच करेंगे। उसके बाद जो है वो है एक जैकेट। नेक्स्ट is raincoat, और लास्ट में जो पिक्चर है वो है शॉर्ट्स की। Clothes. We wear clothes to protect ourselves from heat, cold, rain, dust, germs and insects. We wear a variety of clothes. We wear different clothes on different occasions and in different seasons. हम अपने आप को heat, cold, rain, dust, germs और इंसेक्ट्स के इंसेक्ट से बचाने के लिए क्लोथ्स पहनते हैं। यानी कि हम जब कपड़े पहनते हैं तो उससे हमें सर्दी, गर्मी, बारिश, कीड़े मकोड़े इन सब से प्रोटेक्शन मिलती है। और हम अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं। जैसे कि अगर हमें अपने घर में है तो हम अलग कपड़े पहनते हैं, जब हम स्कूल जाते हैं तो अलग पहनते हैं, किसी फंक्शन में जाते हैं, बर्थडे पार्टी में, शादी में, तो हम अलग कपड़े पहनते हैं। और अलग-अलग सीजन्स जैसे कि सर्दियों में हम अलग कपड़े पहनते हैं और समर में भी हम अलग कपड़े पहनते हैं। Clothes for different seasons. In summer we wear light colored cotton clothes. They keep us cool. They absorb sweat. Cotton plant give us cotton.
यानी कि अलग-अलग सीजन्स के लिए अलग-अलग क्लोथ्स होते हैं। जैसे कि समर में हम लाइट रंगों के कॉटन के कपड़े पहनते हैं, उससे हमें जो है गर्मी से हमारा बचाव होता है, यानी कि हमें ठंडक देते हैं ऐसे कपड़े। और वो गर्मी में जो हमें बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है तो वो स्वेट को एब्जॉर्ब करते हैं। और कॉटन जो है वो कॉटन प्लांट से मिलता है। In winter we wear woollen clothes, they keep our body warm, they protect us from cold climate. We get wool from sheep, camel, yak etcetera. सर्दियों में हम वुलन क्लोथ्स पहनते हैं, यानी कि ऊनी कपड़े पहनते हैं, और उनसे जो है हमें गर्मी मिलती है, वो हमें ठंड से बचाते हैं। और ये जो वुल है ये हमें किससे मिलता है? शीप, कैमल और याक से। In rainy season we wear a raincoat, jacket, gum boots and carry an umbrella. They keep us dry. They are made from waterproof materials. Rainy season में हम क्या-क्या पहनते हैं, जैसे कि रेनकोट, जैकेट, गम बूट्स, ठीक है, और अपने साथ में हम अम्ब्रेला भी रखते हैं। इससे क्या होता है, हम ड्राई रह पाते हैं, यानी कि हम बारिश से गीला होने से बच सकते हैं। और ये सभी जो चीज़ें हैं वो वाटरप्रूफ मटेरियल से बनाई जाती हैं। Now I know में आपको दिया है कि we get cotton from plants and wool from animals. They are called natural fibres, some other are silk, linen and jute. तो कॉटन जो है वो हमें प्लांट से मिलता है और वुल जो है वो हमें एनिमल से मिलता है, इसीलिए इन दोनों ही फाइबर्स को हम नेचुरल फाइबर्स कहते हैं। और इनके अलावा भी कुछ फाइबर्स होते हैं जैसे कि सिल्क, लिनन और jute. Special clothes. Clothes worn by the children to school are called uniform. Some people also wear uniform to their workplace. यानी कि कुछ एक स्पेशल क्लोथ्स भी होते हैं, जैसे कि जो बच्चे स्कूल जाते हैं वो स्कूल में क्या पहनते हैं, यूनिफॉर्म पहनते हैं। और कुछ एक ऐसे प्रोफेशनल्स भी होते हैं जिन्हें अपने वर्क प्लेस पर यूनिफॉर्म पहनना होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे अलग-अलग पिक्चर्स दी हुई हैं, जैसे कि student, lawyer, doctor, postman, nurse, policeman and fire fighter. तो ये सभी लोग जो हैं अपना जब काम करते हैं, ये अपना जब ड्यूटी करते हैं तो ये हमेशा अपना यूनिफॉर्म पहनते हैं। Next is time to pause. Put S for summer, W for winter and R for rainy season clothes. हमें यहाँ अलग-अलग क्लोथ्स के पिक्चर्स दिए हैं।
और जो क्लोथ्स हम समर में पहनते हैं उनके आगे हमें एस लिखना है, विंटर वाले क्लोथ्स के आगे डब्ल्यू और रेनी सीजन वाले क्लोथ्स के आगे हमें आर लिखना है। तो सबसे पहले हमें किसकी पिक्चर दी हुई है? सबसे पहले हमें पिक्चर दी हुई है एक मफलर की। तो मफलर हम विंटर में पहनेंगे, इसीलिए यहाँ पे हम लिखेंगे डब्ल्यू। नेक्स्ट है रेनकोट। तो रेनकोट हम कब पहनते हैं? रेनकोट हम पहनते हैं रेनी सीजन में, तो यानी इसके ऊपर होगा R. Next is skirt. Skirt हम कब पहनेंगे? समर में, तो यहाँ पे हम लिखेंगे एस। नेक्स्ट जो क्या है फोटो, नेक्स्ट जो फोटो है वो एक स्वेटर की फोटो है, इसीलिए यहाँ पे आएगा W for winter. Next picture is of full pant, तो इसके आगे भी हम लिखेंगे winter. Okay, next is gumboots. तो गमबूट्स जो होते हैं वो रेनी सीजन में पहने जाते हैं, इसीलिए यहाँ पे हम लिखेंगे R. Next is shorts. Shorts हम हमेशा समर में पहनते हैं। और जो लास्ट पिक्चर है वो किसकी पिक्चर है? ग्लव्स एंड कैप। तो ये हम कब पहनेंगे? विंटर में, इसीलिए यहाँ पे हम करेंगे W. We wear special clothes on occasions like festivals, birthdays and other celebrations. We should always wear clean and well ironed clothes. हम अलग-अलग ओकेजन्स जैसे कि त्यौहार, बर्थडेज और दूसरे सेलिब्रेशंस पर स्पेशल कपड़े पहनते हैं और हमें हमेशा बिल्कुल साफ और वेल आयर्नड क्लोथ्स यानी कि आयरन किए हुए क्लोथ्स ही पहनने चाहिए। Fun activity, collect samples of different fabrics used to make a cloth. Take the help of your elders and discuss which clothes are made from them. आपको कुछ फन एक्टिविटी के लिए आप क्या कर सकते हैं, तो आपको कुछ अलग-अलग टाइप के फैब्रिक्स जो हैं वो आपको इकट्ठा करने हैं, ठीक है। और उसके बाद आप आपके जो एल्डर्स हैं उनके साथ आप डिस्कस कर सकते हैं कि कौन से फैब्रिक में से कौन से जो क्लोथ्स हैं वो बनाए जाते हैं। Next, a quick recap. Clothes protect us from heat, cold, rain, dust, germs and insect. Clothes हमें सर्दी, गर्मी, बारिश, धूल और कीड़े मकोड़ों से बचाते हैं। We wear different clothes on different occasions and in different seasons. हम अलग-अलग क्लोथ्स पहनते हैं और ये क्लोथ्स पहनते समय हम क्या ध्यान रखते हैं कि कौन सा सीज़न है, कौन सा ओकेजन है और कौन सा कभी-कभी फेस्टिवल है। Next is we wear cotton clothes in summer, we wear woollen clothes in winter, we use raincoat, gumboots and umbrella to keep us dry in rainy season. Summer में हम कॉटन के क्लोथ्स पहनते हैं, विंटर में वुलन के क्लोथ्स पहनते हैं और रेनी सीजन में हम रेनकोट, गमबूट ये सब कुछ हम यूज़ करते हैं। We should wear clean and comfortable clothes. हमें हमेशा कंफर्टेबल और साफ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। Assessment time, put a tick on the correct option. Number 1, they keep us warm. तो क्या है जिससे हमें गर्मी मिलती है? वो है sweater and gloves. Number 2, we wear them in summers. Summer में हम क्या पहनते हैं? Skirt. Okay. Number 3, they keep us dry in rainy season. क्या आएगा? Umbrella and gumboots. Exercise B, fill in the blanks with the correct option. Number 1, we wear dash clothes in summer. Summer में हम कौन से कपड़े पहनते हैं? कॉटन या वुलन? हम कॉटन क्लोथ्स पहनते हैं। Number 2, we use a dash to keep away rain. Rain को दूर रखने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? रेनबो या रेनकोट? तो हमारा आंसर है raincoat. Number 3, we get cotton from plants और animals. So we get cotton from plants. Number 4, dash give us wool, cat और sheep. So sheep give us wool. Exercise C, answer the following questions. So answer the following questions. So these questions you can answer by referring the chapter or with the help of solution. Exercise D, picture based question. Match the pictures in the two columns. हमें यहाँ पर दिए गए पिक्चर्स को सही ऑप्शंस के साथ मैच करना है। तो सबसे पहले है नंबर 1, क्या दिया है हमें? एक रेनकोट की पिक्चर है। तो रेनकोट को हम किससे मैच करेंगे? रेन से।
ऑप्शन सी से। नंबर टू, नंबर टू पे आपको किसकी पिक्चर दी हुई है? नंबर टू पे आपको एक स्वेटर की पिक्चर दी हुई है। तो स्वेटर यानी कि ठंड, तो स्वेटर को हम ऑप्शन डी से मैच करेंगे। नेक्स्ट जो पिक्चर है वो एक शॉर्ट्स की पिक्चर है। तो शॉर्ट्स कब पहने जाते हैं? समर में, इसीलिए इसे हम ऑप्शन ए से मैच करेंगे। और लास्ट में है यूनिफॉर्म, तो यूनिफॉर्म को हम मैच करेंगे ऑप्शन बी से कि जो एक स्कूल की फ़ोटो है।